Hello guys, welcome to Quant Study. JKSSB class fourth recruitment में आज हम एक न्यू लेक्चर करेंगे जिसमें हम MENSURATION का पार्ट टू करेंगे। प्रीवियस वीडियो में मैंने MENSURATION के बेसिक्स बताए थे, क्यूब और क्यूबॉइड के फार्मूलाज के ऊपर क्वेश्चंस करवाए थे, कैसे क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम में। तो इस वीडियो में हम उनसे थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस करेंगे और कोन और सिलेंडर के बारे में भी स्टार्ट करेंगे कि कोन और सिलेंडर में क्या चीज़ें हमें पढ़नी है। ठीक है गाइस, तो स्टार्ट करते हैं MENSURATION PART टू। तो a cuboidal block of silver is 9 centimeter long, 4 centimeter broad and 3.5 centimeter in height. From it beads, ये वीडा नहीं वीड्स है, beads of volume 1.5 centimeter cube each are to be made. Find the number of beads that can be made from the block. तो मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि जब भी आपको ऐसा कुछ देखने को मिले, सेंटीमीटर क्यूब स्क्वायर देखने को मिले, तो सेंटीमीटर क्यूब है तो इसका मतलब हुआ वॉल्यूम तो इसमें आएगी, ठीक है, तो वॉल्यूम तो आएगी। और उसने बोला है कि एक जो वीड है और जो वीड की वैल्यू दी हुई है उसने दी है कि 1.5 सेंटीमीटर का वो एक वीड होना चाहिए, 1.5 सेंटीमीटर क्यूब का। तो बताना है कि टोटल नंबर ऑफ वीड्स कितने बन सकते हैं वॉल्यूम से। तो देखिए इसका मतलब क्या हुआ, सपोज मेरी वॉल्यूम आती है कुछ 15 सेंटीमीटर क्यूब, उसने मुझे बोला है कि हर सेंट 1.5 सेंटीमीटर क्यूब का एक वीड बनना चाहिए। तो मेरे 15 से कितने बनेंगे, अगर एक बीड मेरा बन रहा है 1.5 सेंटीमीटर क्यूब से, तो टोटल मेरे पास 15 सेंटीमीटर क्यूब है, तो इससे कितने बीड्स बनेंगे, 15 डिवाइडेड बाय जो भी मेरा एक की वैल्यू आई। तो इस क्वेश्चन में यही होगा। तो 15 तो मैंने कोई भी आर्बिट्रेरी वैल्यू एज्यूम की हुई है, तो अब ऐसे अब हम इसकी निकालेंगे कि कैसे क्या इसकी वैल्यू आती है। तो वॉल्यूम का क्या फॉर्मूला है मेरे पास, एल बी एच, ठीक है, क्यूबॉइड के, तो nine into four into three point five. तो इसकी वैल्यू क्या आई, इसकी वैल्यू आती है 126 सेंटीमीटर क्यूब, और ये टोटल वॉल्यूम आती है। और एक बीड कितने, एक बीड की वैल्यू कितनी है, 1.5 सेंटीमीटर क्यूब, और हमें कितनी वॉल्यूम है हमारे पास, 126। तो एक बीड की इतनी वैल्यू है, टोटल 126 है, तो कितने नंबर ऑफ बीड्स कैसे आएंगे, 126 डिवाइडेड बाय 1.5, ठीक है। तो 126 डिवाइडेड बाय 1.5 वैल्यू आती है 84। तो इसका आंसर क्या हुआ, 84 बीड्स। इसका एक जनरलाइज हम फॉर्मूला भी बना सकते हैं कि नंबर ऑफ बीड्स, ठीक है, into volume of one bead is equal to टोटल जो भी हमारी वॉल्यूम आती है, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ वन बीड कितनी है, 1.5, नंबर ऑफ बीड्स कितने हैं यहाँ से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो टोटल वॉल्यूम कितनी आई थी 126 और वॉल्यूम एक की कितनी थी 1.25 और नंबर क्या आ जाएगा 126 डिवाइडेड बाय 1.5 इस फॉर्मूला से, ठीक है। तो आंसर आया हमारा 84। ये मैंने आपको जर्नलाइज वे में करने के लिए करके बताया कि ऐसे नंबर्स पूछे जाते हैं तो आप उसमें क्या कर सकते हो। तो अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे जो क्वेश्चन है, there are two, two cubes having edges 2 centimeter and 4 centimeter respectively, find the volumes V1 and V2 and compare them. जब भी कंपैरिजन की बात की हो तो वो बोलता है कि एक वॉल्यूम दूसरे वॉल्यूम से कितना बड़ा होगा या फिर कितना छोटा होगा, ठीक है। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या होता है, ए क्यूब। तो फर्स्ट वाले की we one की वॉल्यूम क्या आएगी, 2 का क्यूब, वो कितना होगा 8 सेंटीमीटर क्यूब, और वी टू क्या आएगा 4 का क्यूब, तो वो कितना होगा 64। तो अगर हम इन दोनों को डिवाइड करते हैं V two divided by V one, तो क्या आएगा 64 डिवाइडेड बाय 8, तो क्या बना 64 डिवाइडेड बाय 8, 8, ठीक है। तो V two divided by V one कितना आता है 64 डिवाइडेड बाय 8, जिसकी वैल्यू होगी 8। तो इसका मतलब अगर मैं वी टू को यहीं पे रहने दूँ तो V two is equal to eight of V one. तो आपको ऑप्शन भी ऐसे ही आएंगे कि, अ, V two is equal to eight of V one, V two is equal to four of V one, V two is equal to one, uh, twice of V one, तो नन ऑफ दीज। तो आपके जब भी ऐसा ऑप्शन मिलेगा तो आप लगाओगे V two is equal to eight of V one. नहीं तो आपको रेशियोज में भी दे सकता था V two by V one is equal to eight by one, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन आ जाता फोर बाय वन, फिर आ जाता थ्री बाय वन, तो आपका आंसर क्या आएगा इसमें एट बाय वन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। The weight of a metal block of size, the weight of a metal block of size, क्या साइज है इसका, 5 centimetre by 4 centimetre by 3 centimetre is 1 K G. तो ये टी नहीं है, ये है 5, ठीक है। Find the weight of block of the same metal of size 15 centimetre by 8 centimetre by 6 centimetre. तो देखिए weight of metal block of size ये जो दिया हुआ है ना, इस मेटल, इस जो डायमेंशन का मेटल है उसका उसने वेट दिया हुआ है 1 के जी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो उसका वॉल्यूम है उसका वेट उसने बराबर दे दिया 1 के जी के। अब उसने बोला है कि वेट ऑफ ब्लॉक निकालो जिसका साइज ये है। तो ऊपर वाले से हम क्या निकाल सकते हैं, वॉल्यूम से 5 इंटू फोर इंटू थ्री, ठीक है। तो ये कितना बना 60 सेंटीमीटर क्यूब। और उसने बोला है weight of a metal block of size इतना दिया हुआ है, 60 सेंटीमीटर क्यूब को उसने दे दिया हुआ है 1 के जी।
ठीक है, 60 सेंटीमीटर क्यूब को उसने दे दिया हुआ है 1 के जी। अब उसने बोला है find the weight of a block of same metal of size 15 centimetre, 8 centimetre, 3 centimetre. तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं 60 सेंटीमीटर हमारा, 60 सेंटीमीटर क्यूब हमारा कितना आया, 1 के जी के इक्वल आया, ठीक है। तो जो दूसरा मेट, दूसरा जो मेटल उसी सेम मेटल का एक और ब्लॉक है, उसकी वॉल्यूम क्या आएगी, 15 इंटू एट इंटू थ्री, ये क्या बनी 360 सेंटीमीटर क्यूब। तो देखिए अब 60 सेंटीमीटर क्यूब एक के जी है, तो अब मुझे निकालना है 360 सेंटीमीटर क्यूब कितना के जी होगा। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ सिक्स इंटू सिक्सटी, और 60 सेंटीमीटर वन के जी आया, तो यहाँ पे कितनी वैल्यू आएगी इसकी, इस मेटल की कितना वेट होगा, सिक्स के जी, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको ब्रेक किया 6 और 60 से, और 60 की वैल्यू वन के जी थी, तो इसका आंसर क्या आया, सिक्स के जी। तो ये जो क्वेश्चन थे ये कुछ क्वेश्चन थे क्यूब और क्यूबॉइड के। अब हम पढ़ेंगे कोन और सिलेंडर के बारे में। तो कोन और सिलेंडर में कैसा क्वेश्चंस आते हैं, इनमें हमने क्या करना होता है कोन और सिलेंडर में। तो देखिए ये शेप हुई हमारी कोन की, ठीक है। पहले हम कोन के बारे में पढ़ते हैं, फिर मैं उसके बाद सिलेंडर के बारे में बताऊंगा। ये कोन और ये सिलेंडर, ठीक है। तो बेसिकली हमें करना क्या है, इनके फॉर्मूलाज याद रखने हैं। तो सिलेंडर जो हुआ, देखिए ये जो हमारा नीचे है ये होता है सर्कुलर बेस। आप कोई भी कोन आप देखना, आपने देखा होगा बर्थडे हैट होती है जो, तो बर्थडे कैप होती है, उसमें उसको आप एज ए कोन की फिगर देख लेना, तो उसमें ये नीचे वाला सर्कुलर बेस होगा और ये ऐसे कोन बना होता है, ठीक है। तो इसमें देखिए कौन कौन से फॉर्मूले आएंगे, तो हम, हम ये देखते हैं कोन में। तो कोन में देखिए कर्व्ड आएगा, टोटल आएगा और इसकी वॉल्यूम आएगी। तो ये जो कोन है, सपोज हमें ये कोन दिया हुआ है और इसकी रेडियस है आर, ठीक है, और डायमीटर हुआ डी। तो डायमीटर आपको पता होगा डायमीटर क्या होता है, ट्वाइस ऑफ रेडियस, ठीक है। ये हुई इसकी हाइट, यहाँ से यहाँ तक ये हुई इसकी हाइट, और ये हुई इसकी स्लैंट हाइट, ठीक है, ये हुई इसकी हाइट, ये हुई स्लैंट हाइट। तो कोन में हमें कभी कभार स्लैंट हाइट के बारे में पूछा जाता है कि स्लैंट हाइट कैसे फाइंड आउट करता है। तो सबसे पहला फॉर्मूला आपने देखा होगा ये कैसा ट्रायंगल बन रहा है, ये ऐसा ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारा राइट सर्कुलर ट्रायंगल बन रहा है, ये एल है, ये एच है, ये आर है। तो ये पाइथागोरस थ्योरम बन जाएगी, ये हाइपोटेनियस, ये परपेंडिकुलर, ये बेस। तो एल की वैल्यू क्या आती है, एच स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, ठीक है। तो ये एक फॉर्मूला बना इसका, एल की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी स्लैंट हाइट की, H square plus R square. ये स्लैंट हाइट, ये वाली हाइट हुई, और ये हुई इसकी नॉर्मल हाइट, ठीक है। ये तो हुआ एक formula, L square is equal to H square plus R square. अब हमारी बारी आती है इसके एरियाज की और वॉल्यूम की। तो ये कोन था, ये इसकी रेडियस आर, ये हाइट एच और ये स्लैंट हाइट। तो इसका जो कर्व सरफेस एरिया होगा वो कितना होगा, पाई आर एल, ठीक है। पाई की वैल्यू कितनी हुई, ट्वेंटी टू बाई सेवन। हर क्वेश्चन में यही होगी, ट्वेंटी टू बाई सेवन और थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है। तो उसके बाद हमारा टोटल सरफेस एरिया की वैल्यू क्या होती है इसकी, pi R L plus pi R square. देखिए टोटल का मतलब क्या हुआ, कर्व का मतलब क्या हुआ, जब ये कोन बना इसका जो ये वाला एरिया हुआ विदाउट सर्कुलर बेस के, उसको हम लिखते हैं कर्व सरफेस। और टोटल में क्या बना, ये वाला तो आया ही आया कर्व डाला और नीचे सर्कुलर बेस का भी आया। तो देखिए सर्कुलर बेस का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, इसलिए कोन का जो टोटल सरफेस एरिया होता है वो होता है pi R L plus pi R square. अगर इसमें पाई आर कॉमन लेता हूँ मैं तो ये बनता है pi R L plus R. तो ये दोनों फॉर्मूलाज नोट कर लेना, आगे क्वेश्चंस में यूज़ होंगे। ये हुए मेरे दो फॉर्मूलाज, कर्व और टोटल। अब कोन की वॉल्यूम क्या आती है, कोन की वॉल्यूम होती है one by three pi R square H, ठीक है। ये हुई कोन की वॉल्यूम। तो ये चार फॉर्मूलेज थे, एक था L is equal to L square equal to H square plus R square, और ये दो थे, एक कर्व सरफेस एरिया और एक टोटल सरफेस एरिया। ये चारों फॉर्मूलाज आपको अच्छे से याद करने हैं क्योंकि इन्हीं के ऊपर क्वेश्चंस आएंगे। कभी कभार हमसे वॉल्यूम पूछ लेगा, कभी हमसे हाइट पूछ लेगा, कभी स्लैंट हाइट पूछ लेगा, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आपको आएंगे एग्जाम में। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं, find the curve surface area of a cone if its slant height is 60 centimetre and radius of its base is 21 centimetre. देखिए अगर आपको कुछ भी नहीं समझ आ रहा है कि क्या करो, आप एक कोन बना लो, ठीक है। इनिशियल में इनिशियली आप कोन बना लो, तो इसकी रेडियस इसने दी हुई है 21 और स्लैंट हाइट इसने दे दी हुई है इसकी कितनी हुई 60, ठीक है, 60 सेंटीमीटर। तो देखिए इसने कर्व सरफेस एरिया पूछा, तो कर्व सरफेस एरिया का आप फॉर्मूला याद करोगे पाई आर एल, तो पाई ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर की वैल्यू कितनी हुई 21 और एल की वैल्यू हुई 60, ठीक है। तो ये हुआ हमारा कोन का फॉर्मूला। तो इसके बाद अब हम सॉल्व करेंगे, ये हुआ, तो ये क्या बना, जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा 3960 सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि इस एरिया पूछा है कर्व सरफेस एरिया। तो ये कौन सा एरिया आया, सिर्फ ये वाला एरिया आया विदाउट सर्कुलर बेस के, ये हुआ कर्व सरफेस एरिया, ठीक है। अब इसके बाद अगर टोटल सरफेस एरिया पूछा होता तो इसमें पाई आर स्क्वायर भी ऐड हो जाता अगर टोटल पूछा होता, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो ये था कोन के ऊपर क्वेश्चन। तो एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ कि इस क्वेश्चन का टोटल सरफेस एरिया आपको कमेंट्स में बताना है कि क्या होगा। तो टोटल सरफेस एरिया का मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, अभी मैंने पिछले वाली स्लाइड में भी बताया था, pi R L plus pi R square, ठीक है। तो इसका कमेंट्स में आंसर बताना कि क्या आंसर होगा। तो गाइज़ आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी।
तो इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपको ऐसी ही डेली वीडियोस प्रोवाइड करते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू वेरी मच।